सब सुख लहे तुम्हारी शरणा, तुम रक्षक काहू को डरना। नमस्कार दोस्तों, मैं समर्थ वर्मा आज इस यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों, आज हम विषय इस विषय पे बात करेंगे, चर्चा करेंगे टूटता परिवार और बिखरते रिश्ते। दोस्तों, आज के टाइम में ये बहुत ही एक कॉमन है जो आज के टाइम में हर किसी घर में होता है, हर किसी जगह पर, और कभी भी कहीं भी हो सकता है। और ये आज के टाइम में इतना कॉमन है, इतना ज़्यादा रहता है कि किसी माँ की बेटे से नहीं बनती है, या बाप बेटे से नहीं बनती है, या माँ बाप की बच्चों से नहीं बनती है, बच्चों की माँ बाप से नहीं बनती है, या फिर किसी भी रिश्तेदार से नहीं बनती है, किसी से भी जो प्रेमी प्रेमिका से नहीं बनती है, या किसी से भी कुछ भी ऐसा रिश्ता हो। तो आज हम इस विषय में बात करेंगे अपने famous astrologer Dr.Rajanikant Shrivastava ji.
Yes sir.
तो आज आप इस माध्यम से जानेंगे कि आज ज्योतिष के माध्यम से जानेंगे कि ज्योतिष के माध्यम से कैसे हम इसको दूर कर सकते हैं और कैसे हम इसमें किस उपाय से हम इसको दूर कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, ये हम इस बारे में बताएंगे।
जय श्री राम, जय हनुमान जी। दोस्तों, इन्होंने सवाल मेरे सामने रखा है कि इस टॉपिक पर बोलना है बिखरते परिवार और टूटते रिश्ते के संबंध में।
जी।
देखिए, आज के डेट में आप देखें कि 80% परिवार में इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं और समाज में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। प्रेमी प्रेमिका के बीच में काफ़ी अच्छे संबंध रहे, शादी से पहले टूट जा रहे हैं।
जी।
लोगों की शादी हो गई, शादी टूट जा रही है।
जी।
बाप बेटे का संबंध टूट जा रहा है, भाई भाई जुदा हो जा रहे हैं और केस मुकदमे भी चल रहे हैं। कई लोगों में प्रेमी प्रेमिका के बीच में भी चल रहे हैं, हस्बैंड वाइफ के भी बीच में चल रहे हैं और जिधर देखो उधर ही अलगाववाद की, पृथकवाद की ही आपको देखने को मिलेगा। तो इसको दूर करने के लिए एक सामाजिक रूप से और ज्योतिष के रूप में हमें, हम लोग का क्या दायित्व है कि हम लोग क्या करें कि इसको रोका जाए।
जी।
देखिए, मैं आपको बता दूं, जिस आदमी के कुंडली में राहु प्रबल हो जाता है तो अलगाव, पृथकवाद, जुदाई ये करता है।
जी।
एक अच्छे relation है, कई कन्याओं की शादी तय हो गई और शादी टूट जा रही है।
जी।
कई बार ऐसा होता है कि उसकी शादी में तरह तरह की अड़चन आई, किसी तरह से बड़ी पेरेंट्स भाग दौड़ करके शादी तय कर दिए, शादी के बाद फिर कुछ दिन के बाद संबंध टूट गया।
जी। जी। जी।
अब ये सब हम लोग astrologer है कुंडली में, तो हम लोग को तो पता चल जा रहा है, सब पेरेंट्स को तो पता चलेगा नहीं।
जी। जी।
पेरेंट्स बेचारे की मजबूरी है। एक तो बहुत पेरेंट्स ऐसे होते हैं कि अपने बच्चे की जन्म कुंडली दिखाते नहीं है।
जी।
एक ही बार कब खोलेंगे शादी के लिए पंडित जी के पास।
जी।
कई पेरेंट्स का क्या है कि जन्म कुंडली नहीं बना रखे हैं और जब बना लिए तो उस पर अमल नहीं करते, कभी astrologer वगैरह को दिखाएंगे नहीं।
जी।
अगर कभी दिखाना पड़े तो लोकल कम पढ़े लिखे, माने जिसको बोलते हैं कि अज्ञानी टाइप के या छोटे मोटे किसी को दिखा के उन्होंने बना लिया।
जी।
अब मैं फिर आपको बता रहा हूँ, इस संबंध को बचाया जा सकता है।
जी।
जिस बच्चे की जन्म कुंडली में मंगल खराब हो तो ये मान लेना चाहिए कि इसकी भाइयों के साथ नहीं बनेगी।
जी।
अगर उसके पेरेंट्स शुरू से ही उसका उपाय कर लेते हैं मंगल का, तो निश्चित रूप से भाइयों के बीच में इस तरह की स्थिति नहीं बनेगी।
जी। जी।
बड़ा होने के बाद, बहुएं के आ जाने के बाद भाई भाई में टकरार बढ़ती है, ये सबको पता है।
जी।
आज नहीं होगी, कुछ दिनों के बाद होगी।
जी।
तो इसमें हम पेरेंट्स की गलती मानते हैं कि वो समय पर उसका उपाय नहीं किए।
जी।
भाई लड़ रहे हैं, अब आप बुढ़े होके कलप रहे हो, हमारे बच्चे तो अलग हो रहे हैं, ये खून के प्यासे हैं, ये है।
जी।
मिस्टेक किसकी है? पेरेंट्स की। कन्या के कुंडली में गुरु चंडाल योग है या अलगाववाद है, पति के साथ शुक्र विमर्दन दोष है या प्रीत विमर्दन दोष है या संबंध विच्छेदन योग है।
जी।
लड़की की कुंडली उन्होंने दिखाई नहीं, शादी के बाद बेचारी भुगत रही है, कोर्ट कचहरी के धक्के खा रही है,
जी। जी।
आराम से तो होता नहीं है।
जी।
दोष किसका है? पेरेंट्स का। भुगत कौन रहा है?
बच्चा।
शादी के बाद कन्या।
जी।
बाप बेटे की लड़ाई चल रही है, पितृदोष है, पितृग्रहण दोष है,
जी। जी।
भुगतेगा कौन? बाप बेटे। तो बेटा भुगतेगा, बेटा नालायक हो गया, हमारी तो नहीं सुनता। अरे क्यों तुम्हारी सुने, तुमने उसके लिए कौन सा अच्छा काम किया?
जी। जी।
तुमने तो उसकी कुंडली में अगर सूर्य बदी है, सूर्य खराब है, सूर्य में कोई प्रॉब्लम है, सूर्य पर राहु था, सूर्य पर शनि था, सूर्य पर केतु था या किसी तरह की थी, तो कौन ठीक करेगा?
जी। जी।
दोस्तों मैं कड़वी बात बोल रहा हूँ, आप लोग बुरा नहीं मानेंगे। समाज की जो बुराई है उसका दूर करने की जिम्मेदारी हम सबकी है।
जी।
अगर दोष लगी है तो उस दोष का अब क्या होगा, उसका सूर्य खराब है, नौकरी करने जाएगा बच्चा, उसके बॉस के साथ नहीं बनेगी, बॉस उसको प्यार नहीं करेगा, स्नेह नहीं देगा, जो तोजुफ देना चाहिए वो नहीं मिलेगा, वेटेज नहीं है।
जी। जी।
बुध खराब है, बहन से बुआ के साथ बिगड़ जाएगी।
जी।
राहु खराब है, दादाजी चाहे बड़ों के साथ संबंध बिगड़ेंगे, ससुराल से संबंध बिगड़ेंगे।
जी।
माता पिता का क्या है, बेटे का ससुराल से संबंध बिगड़ जाए तो अंदर से खुश होंगे,
जी।
आ, उनकी कन्या का उसका हस्बैंड अगर ससुराल से संबंध कर रहा है तो हमारा दामाद नालायक निकल गया, खराब निकल गया, दोष किसका है?
जी।
तब दामाद का है।
दामाद का।
अरे एक तरफा सो, सोच एक बराबर रखिए, चाहे बहू हो चाहे बेटी हो, एक बराबर लेके चलिए।
जी।
सूर्य खराब होने से माता पिता के relation खराब हो जाते हैं।
जी।
उसको बचाने का तरीका है, संडे में गुड़ और गेहूं गाय को खिलाई जाए, विष्णु भगवान को केसर चढ़ाई जाए, केसर दिया जाए।
जी। जी। जी।
बॉस के साथ संबंध खराब है, उगते सूरज को सात लाल मिर्च के बीज निकाल के जल दिया जाए, तांबे के लुटिया में रख के, ठीक है।
जी। जी।
मंगल खराब है, मंगल का मैंने बताया लाल मसूर की दाल दान करिए, लाल चंदन दान करिए, हनुमान जी को चढ़ाइए, मंगल सही होगा।
जी। जी। जी।
मान लीजिए कि चंद्रमा खराब है तो उसकी मानसिक स्थिति खराब हो रही है, वो किसी का सुनेगा ही नहीं, जिद पकड़ के बैठा रहेगा, या डिप्रेशन में जाएगा, या पेट खराब रहेगी, चाहे नाक कान गले की समस्या है, मैंने इस तरह की है, संबंध खराब हो जा रहे हैं।
जी। जी।
शुक्र खराब है, शुक्र पे पापी ग्रह बैठा है, पापी ग्रह की दृष्टि बढ़ी है, पति पत्नी का संबंध बिगड़ेगा, प्रेमी प्रेमिका के संबंध बिगड़ा है।
जी। जी।
आज के डेट में क्या आ रहा है केस, हमारे पास कई केसेज आए हैं। हमारी बेटी तो लिविंग में रह रही थी, लिविंग relation में पता नहीं है नया relation पश्चिमी सभ्यता का अब आया है, या कन्या लड़की डायरेक्ट ही आ जा रही है, लिविंग relation में रहे, अब शादी की बारी आई तो छोड़ कर भाग गया।
जी। जी। जी।
दोष किसका है? उसको ठीक कीजिए। अगर उसमें विमर्दन दोष है, विच्छेदन दोष है, तो उसका उपाय कीजिए। और
वैसे गुरुजी ये विमर्दन दोष और विच्छेदन दोष होते क्या हैं वैसे?
दोनों में दोष है। एक होता है प्रीत विमर्दन दोष, प्यार टूट जाती है।
अच्छा।
अब विच्छेदन में होता है संबंध बन के, मतलब शादी हो के फिर विच्छेदन हो जाना।
तो ये होते कब हैं गुरुजी और कैसे होते हैं?
अपने टाइम पर करेगा, अगर जन्म कुंडली में पहले से लगा हुआ है तो अपने टाइम में विच्छेदन कर देगा, अलग कर देगा, आइसोलेशन करेगा, जुदा कर देगा।
अच्छा अच्छा अच्छा। जी।
उसके उपाय करिए।
तो गुरुजी इसके उपाय जैसे आपने बताए हैं कि जी।
अब जैसे शुक्र पे राहु है, आपने देख लिया कि प्रीत विमर्दन करेगा या प्रीत विच्छेदन करेगा, आप शुक्र को सही कीजिए।
जी।
लक्ष्मी जी को शुक्रवार को अगर खीर का भोग लगा जाए तो शुक्र ग्रह सही होते हैं, लक्ष्मी की कृपा बनती है, प्रेम स्नेह उसको मिलेंगे।
जी। जी।
और राहु का दान हम बताते हैं कि राहु का दान नीले चीज अवॉइड कीजिए, नीले उस काली चींटियों को पंजीरी खिलाइए, कुत्ते को मीठी बिस्कुट दीजिए, सतनाजा दीजिए, और भी राहु के कई उपाय हैं।
जी। जी।
जौ का दान होता है ना, कई तरह की दान होते हैं, आप करिए। राहु खराब हो गया, ससुराल से रिश्ता खराब हो गया,
जी।
तो इस तरह की संबंध का जो विच्छेदन हो रहा है, आप जानते हैं क्या हो रहा है?
जी।
आप घर घर में देखिए, हर बीस घर में एक घर का परिवार टूट रहा है।
जी।
हम तो बीस की बोल रहे हैं, आप दस भी। गांव में थोड़ी रफ्तार कम है, शहरों में ज़्यादा है।
जी। जी।
संबंध टूट रहा है, भाई भाई अलग हो रहा है, बहन बहन में मुकदमेबाजी हो रही है, केस चल रहा है, बहनों के relation खराब हो रहे हैं।
जी। जी।
ये किसके वजह से हो रहा है? मंगल खराब हो रहा है।
तो गुरुजी इसमें जी।
अच्छा, शनि खराब हो गया तो शनि खराब हो गया तो चाचा वगैरह से भी relation खराब हो गए,
जी।
चाची से relation खराब हो गई। माने इस तरह की कई चीज़ें हैं। नौकर के साथ जो नौकर कल तक नौकरी करता था आपके अंडर में, वो आपको आंखें दिखा रहा है, कोर्ट कचहरी में केस डाल दिया।
जी।
किसकी वजह से? संबंध का विच्छेदन क्यों हुआ? तो संबंध का विच्छेदन रोकने का उपाय करना चाहिए। संबंध में दरार आ रही है तो उसके ऊपर कुंडली को सही कीजिए, ये हम लोग का वो है।
जी।
ये मैं कहीं नहीं कह रहा हूँ कि आप सारे लोग, जितने लोग मेरी आवाज़ सुन रहे हैं वो हमारे पास आए, क्योंकि ना तो मेरी उम्र वाइज कैपेसिटी है, ना बॉडी कैपेसिटी है, ना मैं उतना सक्षम हूँ।
जी।
है क्या कि आप नियरेस्ट बढ़िया astrologer पकड़िए और उसका उपाय करिए, अपने परिवार को बचाइए, परिवार को बचा लें।
जी।
आज आपके चार बच्चे हैं, बड़े खुश हो रहे हैं, हमारे चार बच्चे बड़े होंगे तो हमारी खूब सेवा करेंगे। अरे हमने तो वो देखेंगे चारों बड़े हो गए, अपने अपनी औरत को लेकर निकल गए, बुढ़े मम्मी पापा वैसे ही खाट पर करा रहे हैं, कोई देखने वाला नहीं है। ये किसने किया? माता पिता से दूरी क्यों बढ़ी?
जी।
पहले तो आप बहुत खुश हुए, हमारा बेटा अमेरिका गया तो हमारा इंजीनियर बन गया, तो हमारा कंप्यूटर साइंस का मास्टर ये बन गया, चाहे वहाँ गया तो बंगलोर में है तो हैदराबाद में, ये सब बोल रहे हैं, बड़े खुश हुए।
जी।
आज अब बुढ़ापे में जब लकड़ी एक स्टिक पकड़ के चलने की बारी आई, सहारे की जरूरत है तो तुम्हारे पास कोई नहीं है।
जी।
ये सब संबंधों का खराब होना ही है।
जी।
इन ग्रहों को आप सही कीजिए।
जी।
टूटता परिवार, टूटते संबंध, इसको बचाइए।
जी।
और खासकर शादी हो जाने के बाद अगर संबंध टूट रहे हैं
जी।
तो सोचो सबसे ज़्यादा कौन प्रभावित होता है? छोटे बच्चे। अगर उनके एक दो बच्चे हैं, अब मियाँ बीबी का कोर्ट कचहरी हो गया, कोर्ट से तलाक भी मंजूर हो गई, कुछ ले दे के भी हुआ, चाहे पर पंचायत से ही हुई, उनके न माँ का सुख कोई और दे पाएगा, ना पिता का सुख कोई और दे पाएगा।
जी। जी। हम्म। जी। जी।
तो भुगता कौन?
बच्चा।
वो छोटा बच्चा, वो बच्चे भुगत रहे हैं। तो ये सब चीज़ें मेरे के ऊपर है, मेरा जो संबंध है कहने का वो यही है कि आप उसको बचा सकते हैं। कुंडली में उसका योग है।
जी।
भगवान प्रकृति बनाई तो उन्होंने हर समस्या का उपाय दिया है, हमें पता नहीं है, हम उसका पालन नहीं करते हैं। और क्वेश्चन बताइए।
जी गुरुजी, मेरा एक सवाल और था आपसे कि जैसे ये उपाय आपने बताए, ये उपाय अ, क्या माँ बाप भी बच्चे के लिए कर सकते हैं या बच्चे माँ बाप के लिए कर सकते हैं? मतलब जो नहीं करना चाह रहे हैं कोई समय।
सबका है। देखिए मैं बताऊं, बच्चे छोटे हैं तो गार्जियन का फर्ज है कि उसकी कुंडली को चेक करे, चेक करवाए और समझे और उसके उपाय करे और करवाए।
जी। जी। जी।
बच्चे जब 18 साल से ऊपर हो जाते हैं, अस्वस्थ स्थिति में है, तो बच्चों को ही करना चाहिए।
जी। पर अगर बच्चे नहीं करते हैं तो?
बच्चे नहीं करते हैं तो मैच्योरिटी की एज आने पर उनको समझ में आने लगती है तो करना शुरू कर देते हैं।
जी।
अजी हम आपको एक बड़ी बात बताएं, मैं किसी को बताया था
जी।
उनकी relation के मामले में किसी रिलेटिव ने पूछा कि इनका ऐसे है, हमने कहा, और रिलेटिव ने बोला कि ये कभी भी भगवान को नहीं मानते हैं, पैसे भगवान लक्ष्मी पूरी कृपा है।
जी।
हमने कहा अभी चार साल सिर्फ इंतज़ार कीजिए। स्टार ये बताता है कि ये शिव जी के लिंग तो छोड़ो, ये रोड पर के पत्थरों के ऊपर भी सर पटकते नजर आएंगे शिव जी समझ के, और रोते नजर आएंगे।
जी।
और वही हुआ।
जी।
सीबीआई की रेड पड़ी, सारा काला धन गया, सारे शोहरत पावर चली गई।
जी। जी।
और वो शिव जी के लिंग छोड़ो, मैं बता रहा हूँ ना, जगह जगह पर, कभी इस शिव मंदिर, कभी उस शिव मंदिर, कभी उनके चबूतरे पर, कभी कहीं नाक रगड़ रहे हैं, माथा पटकते नजर आए।
जी। जी।
लेकिन मैं उस बात को आज भी याद कर रहा हूँ कि जब वो अपने उस पे थे, चार गाड़ी आगे चार गाड़ी पीछे चलती थी, आज कोई नहीं है। ये ऐसी स्थिति जिसको बोलते हैं राजभंग, महादरिद्र की स्थिति जो बनी, राज का पतन योग, अगर वो शुरू में उपाय कर लिए होते, अरे है क्या कोई भगवान किसी का राज छीन थोड़े लेते हैं या राज उठा कर देते हैं।
जी।
निगेटिव और पॉजिटिव ऊर्जा का खेल है, भगवान की कृपा ले लेनी चाहिए ताकि आपका संयोग फेवर में, दैविक संयोग बने फेवर में।
जी। जी।
निगेटिव अगर है तो उसका उपाय कर दीजिए, कुछ दान पुण्य करिए, कुछ उपाय कीजिए।
जी। जी।
हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप कमाइए, पूरा astrologer को आप पंडित जी के घर में जाकर ठूस दीजिए, नो नीड्स, ऐसा करने की जरूरत तो नहीं है।
जी। जी।
एक माँ का बेटा खो गया तो माँ तो माँ का दिल तो माँ का दिल है, कलप रही है, रो रही है, लेकिन माँ ने कभी इस बात का एहसास नहीं किया कि काश इसकी कुंडली हम दिखा के सही कर लिए होते।
जी। जी।
चंद्रमा के ऊपर केतु अगर आ गया, चंद्रमा के ऊपर अगर राहु की दशा है, चंद्रमा पे शनि है, चंद्रबीज दोष लगा है, तो ये तो होना ही था।
जी। जी।
माँ के चंद्रमा माता है तो सूर्य पिता है, तो ये तो होना ही था।
जी।
तो संबंधों को तोड़ने की जिम्मेदारी अगर है तो भगवान पर कोई दोष न दे, अपने आप पे दोष ले कि हमारे से ये गलती हुई है। और मैं फिर बता रहा हूँ कि अगर गलती से हो चुकी है जिसको अब हम लौटा नहीं सकते, तो आइए आप हनुमान जी के शरण में, पकड़िए हनुमान जी को, उनके चरणों में गिरिए।
जी।
अभी आपने फर्स्ट सेंटेंस बोला था, सब सुख लहे तुम्हारी शरणा, तुम रक्षक काहू को डरना। आप आइए उनके शरण में, हनुमान जी की कृपा लीजिए, सुंदरकांड पढ़िए, रात में उपाय कीजिए, छोटे छोटे उपाय बताएं। लगभग 50% औरतों की शिकायत है कि हमारे मायके वाले को ये पसंद नहीं करते।
जी।
औरतों की शिकायत है।
जी।
कुंडली में देखें तो सही, माता पिता की शिकायत है, बहनों की शिकायत है। जब से इसकी शादी हुई है तो हम लोगों की ये कम सुनते हैं अपनी घरवाली, पत्नी, वाइफ, इनकी ज़्यादा सुनते हैं।
जी। जी।
लड़का जवान हो गया, उसकी कहीं पर मान लीजिए कि किसी लड़की के साथ relation है, अच्छे संबंध है, शादी करना चाहते हैं, उधर भी संबंध है, पूरी ताकत दोनों पक्ष के लोग लगाए जा रहे हैं कि इसको तोड़ दिया जाए।
जी। जी।
अगर योग घर है, योग वर है और दोनों को पसंद है तो तोड़ना भी अन्याय है।
जी। जी। जी।
कुंडली बताती है कि इसकी प्रेम विवाह होगा या अरेंज मैरिज होगा या किस तरह से होगा, पेरेंट्स तय करेंगे, कुंडली से पता चल जाती है।
जी। जी। जी।
अगर भाग्य में लिखा है तो कभी भी उसके अगेंस्ट नहीं जानी चाहिए।
जी।
अगर अगेंस्ट जाना है तो उनकी, जैसे एक पीपल का पेड़ आपके छत पर जम गई तो उखाड़ने के पहले दस बार प्रणाम करना चाहिए और क्षमा मांग के ही उखाड़ सकते हैं, नहीं तो ब्रह्म हत्या का दोष भी पनपता है।
जी। जी। ब्रह्म हत्या सकता है। जी।
इस तरह से कोई भी संबंध को तोड़ना और तोड़वाने वाला दोनों पाप के भागी होते हैं।
जी।
आप राधा कृष्ण से लेके चलिए, आप पद्मावती की कहानी से लेके आप चलिए, प्रेम स्नेह अनुराग के ऊपर दुनिया भी टिकी हुई है।
जी। जी। जी।
संबंध का तोड़ना, परिवार का बिखरना, इसको बचाने के बहुत तरीके हैं, नहीं तो हर परिवार टूट रहा है लगभग।
जी। जी।
पति पत्नी बात बात में लोग आजकल यूएसए के केस आ रहे हैं मेरे पास, चाहे कनाडा के केस आ रहा है। एवरेज पर डे एक दो केसेज ऐसे आते हैं, हमारी पत्नी ने तो सौ नंबर डायल करके पुलिस बुला ली, अब मैं इसको नहीं रखूँगा, पति जो है छोड़ के चला गया। इतना कान पक जा रहा है सुनते सुनते, उपाय बताते बताते। तो हम कई तरह की वीडियो, अब शराब की घटनाएं का रोज आता था, वो बहुत शराब पीते हैं, शराब नहीं छूट रहा है, घर शराब के ऊपर बनाया वीडियो, वैसा कोई लाइक करे या ना करे, सब्सक्राइबर बढ़े या ना बढ़े, हमने अपना धर्म का पालन।
जी। जी। जी।
अब चुपके से जो क्वेश्चन भेजा धीरे से उठाया, शेयर कर दिया जी, मेरे से ना पूछो, अब इसको सुनो और करो।
जी।
और जो परिवार टूट रहा है, संबंध टूट रहा है, सबसे ज़्यादा दिक्कत है शादी तय हो जाए आप फिर संबंध टूटे, एक या सगाई हो जाए टूटे।
जी। जी।
उससे भी खतरनाक बात है कि शादी हो जाने के बाद संबंध टूट रहा है, बहुत गड़बड़ है।
जी।
कहीं ना कहीं बृहस्पति, कहीं ना कहीं शुक्र बाधित है, पापीग्रस्त है। इसके उपाय करने से, सारे उपाय उपाय करने से, रेमेडीज करने से एकदम सही हो सकता है। 99% सही हो जाएगा, एक परसेंट तो भगवान पे छोड़िए।
जी। जी।
और पूछिए क्या पूछना है।
जी गुरुजी, धन्यवाद। मेरी तरफ से बस इतना ही।
तो दोस्तों, आशा है कि आपने ये सभी जानकारी को नोट किया होगा और इस चीज़ को आगे आप भी ध्यान रखेंगे जैसे गुरुजी ने आपको बताया। और मुझे आशा है कि आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे और आगे भी हम इस तरह की कुछ जानकारी आपके लिए लेते आते रहेंगे। धन्यवाद। जय श्री राम।
दोस्तों, आपने देखा होगा कि मैं अपने पर्सनल नाम से यूट्यूब चैनल जो बनाया हूँ, मेरी यही कोशिश रहती है कि समाज में कॉमन सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम है उसी को हाईलाइट करके और उसी का रेमेडीज मैं बता रहा हूँ। देखिए, हम लोग astrologer हैं, आप मेरे को कंसल्टेशन के लिए आएंगे, हमारा जो नेचुरल फीस होता है जो हमने रखा है, जो हमारा प्रोफेशन है वो हम लेते हैं। लेकिन मरने से पहले कुछ काम ऐसे भी हर आदमी को करना चाहिए कि जिससे औरों का भी कल्याण हो। उस नीति के तहत, उस सोच के तहत यूट्यूब पर फ्री ऑफ कॉस्ट हम आपको प्रोग्राम देते हैं, उसको आप सुनिए। जो भी समस्याएं हैं उसको आप दूर करने की कोशिश कीजिए। हमारे जैसे और लोगों का भी वीडियो आते हैं यूट्यूब पर, जो आपको पसंद है वो आप करिए, जो astrologer आपको पसंद है आप जाइए कराइए। ज्योतिष एक विज्ञान है। और फिर मैं बता रहा हूँ कि सर्वे सर्वा हनुमान जी हैं, हनुमान जी की कृपा लीजिए। आज भी मैं आपको जो बोल रहा हूँ, मैं ये खूब जानता हूँ कि हनुमान जी कहीं न कहीं मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं। और ये हमारी आवाज़ जिन जिन लोगों को जा रही है, हनुमान जी से प्रार्थना है कि उनकी हमेशा कष्ट से मुक्त करें, उन्हें सहारा दें, उनका कल्याण करें। हे हनुमान जी, जय श्री राम, जय हनुमान जी।